स्टापश की शोतेरी मेरी डूया में एक इंसिडेंट ने वीर के दिल की फीलिंग सबके सामने रखती हैं कि वो करते हैं कीरत से प्यार अब जब यही बात साहिबा कीरत से पूफ सी नजर आएंगी तो कीरत के पास कोई जवाप नहीं होगा क्योंकि वीर का इस तरह से उनका प्यार का इज़ार करना कीरत को एक बड़े जटके की तरह लगा है वही अब हम देखने वाली हैं कि मंदीर मा को मिल जाने वाला है एक ऐसा जर्या जिससे कि वो एक बार फिर से साहिबा को बेज़त कर सके हैं पर डाउट कर चुके और ये पूरा इज़ाम की चान बूच कर वीर को फसाना चाहती हैं साहिबा कीरत को लाना चाहती हैं ब्रार मेंशन में से लिए ये सारी ही चीज़े उनकी प्लानिंग का हिस्सा है यही बार जब साहिबा अंगत को समगाती नजर आएंगी तब अंगत तो तमझते ही है कि अब साहिबा जूट नहीं हो लई है क्योंकि अब उन दोने के बीच की मिसंस्टाने क्लियर जो हो गई है यही दूसरी तरफ हम यह देखने वाले है कि जहां पर अंगत ने जो डायमंड जो बेचा होता है अब वह अंगत पर पर तुरुक एवास का लांच लगाते नजर आने वाले है क्योंकि अप्चिनल में वह डायमंड होगा नकली देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार एं पुले